अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे skin lines. So skin lines को हम ब्रॉडली क्लासीफाई करते हैं Externally visible lines में और नॉन विजिबल लाइंस या लाइंस जो इंसिजन वगैरह में यूज़ होती हैं। तो उनको वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं। तो first of all externally visible lines, इनमें पहले नंबर पे जो लाइंस हैं वो हम डिस्कस करते हैं सरफेस टेंशन लाइंस। अब सरफेस टेंशन लाइंस जो हैं ये स्किन के ऊपर हमें अपेयर होती हैं in the form of polygons या पॉलीगोनल एरियाज़ ये बनाती हैं, जैसे कि ये बने हुए हैं, ठीक है। उसके अलावा या ये ट्रायंगुलर एरियाज़ बनाती हैं। तो ये लाइन जो है एक रिस्पॉन्ड करती हैं जो deep to skin collagen fibre जो मौजूद है उनका जो पैटर्न होता है उसी तो उस पैटर्न के मुताबिक ये लाइन जो है और उसके अकॉर्डिंग डेवलप होती हैं स्किन की सरफेस पे। अगर आप अपने स्किन को गौर से देखें तो आपको इस तरह के पैचेस स्किन के ऊपर बिल्कुल छोटे छोटे पैचेस इस तरह बने नजर आएंगे, कुछ पॉलीगोनल होंगे, कुछ ट्राइगोनल होंगे। तो ये जो है ये सरफेस टेंशन लाइंस हैं। उसके बाद देखते हैं रिंकल लाइंस को। अब रिंकल लाइंस जो है स्किन के एरियाज़ पे, स्पेसिफिक एरियाज़ पे अपेयर होती हैं और इनकी रीज़न क्या होती है, जो मसल्स की कंट्रैक्शन है उसकी वजह से ये लाइंस अपेयर होती हैं और ये जो है स्किन का सरफेस एरिया जो है इंक्रीज़ करती हैं स्ट्रेचिंग के लिए, रिकॉल के लिए। तो इनको सब डिवाइड किया गया फोर ग्रुप्स के अंदर, जिनके अंदर लाइंस ऑफ एक्सप्रेशन है, ऑक्यूपेशनल लाइंस हैं, contour lines हैं और लाइन ऑफ डिपेंडेंसी है, ठीक है। इनको वन बाय वन देखते हैं। तो लाइन ऑफ एक्सप्रेशन कौन सी हैं, ये लाइन जो है फेस के ऊपर अपेयर होती हैं स्पेसिफिक एक्सप्रेशन के दौरान, ठीक है। अब ये इनिशियली जो है यंग एज के अंदर तो ये टेम्परेरी होती हैं और जब इंसान को स्पेसिफिक एक्सप्रेशन शो करता है तो फिर ये अपेयर होती हैं, जैसे ये हेड पे आप देख सकते हैं। और जैसे जैसे इंसान ओल्ड होता है तो उसकी स्किन की इलास्टिसिटी जो है वो कम होती चली जाती है। इलास्टिसिटी ग्रेजुअली कम होने की वजह से ये लाइन्स जो हैं परमानेंट हो जाती हैं एज के साथ साथ। उसके बाद आती हैं ऑक्यूपेशनल लाइंस। अब ये लाइन जो है कोई स्पेसिफिक ट्रेड या स्पेसिफिक टाइप ऑफ लेबरर के अंदर अपेयर होती हैं, स्पेसिफिक एरियाज़ ऑफ बॉडी में उनके बॉडी की वर्किंग के लिहाज से कि कौन सा मसल ज़्यादा वर्क कर रहा है, ठीक है, उसके लिहाज से ये लाइन जो है अपेयर होती हैं उनकी बॉडी पे। उसके बाद आती हैं contour lines. अब contour lines उन एरियाज़ ऑफ बॉडी पे अपेयर होती हैं जहाँ पे वन प्लेन ऑफ बॉडी या one part specific region of body दूसरे रीजन से इन कंटैक्ट आ रहा होता है। जैसे यहाँ पे देखें तो नोज़ जो है वो चीक से मिल रहा है, तो यहाँ पे जो लाइन है ये लाइन contour लाइन पेयर हो रही है, ठीक है। इस तरह contour lines बॉडी के डिफरेंट पार्ट पे पेयर होती हैं। उसके बाद लाइन ऑफ डिपेंडेंसी पे आ रहे हैं तो ये जो ग्रेविटी के पुल होती है बॉडी पे उसकी वजह से ये लाइन से पेयर होती हैं। जैसे टर्की गोबलर फोल्ड जो ओल्ड पीपल के अंदर इस तरह ये पेयर होता है, ठीक है, ये lines of dependency हैं। नेक्स्ट हम मूव करते हैं तो नेक्स्ट आती हैं flexure lines या जॉइंट लाइंस। अब ये लाइन जो हैं ये साइनोवियल जॉइंट के गिर्द पाई जाती हैं, उनके विसिनिटी में उनके गिर्द होती हैं। जैसे आप देख लें यहाँ पे जो पाम है यहाँ पे मेटाकार्पोफ्लंजियल जॉइंट जो है डिस्टल मेटाकार्पोफ्लंजियल जॉइंट यहाँ पे पाया जाता है। तो यहाँ पे ये क्रीजेज अपेयर होती हैं, जैसे यहाँ पे टू ट्रांसवर्स क्रीजेज हैं, उसके अलावा यहाँ पे एक ओब्लिक क्रीज है, ठीक है। ये फ्लेक्सर फ्लेक्सर लाइन है जो जॉइंट्स की लाइन है, जॉइंट के रीजन में पाई जाती है। जैसे यहाँ पे मेटाकार्पोफ्लंजियल जॉइंट की यहाँ पे लाइंस हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लाइंस हैं। तो ये जो है स्पेसिफिक जॉइंट की जो मूवमेंट है, फ्लेक्शन एक्सटेंशन, उनको, उनके लिए सरफेस एरिया प्रोवाइड करती हैं स्किन का, ठीक है। अब एक यहाँ पे स्पेसिफिक टर्म है सिमियन क्रीज। अब जो नॉर्मली पाम पे देखें तो हमें टू ट्रांसवर्स लाइन हमें नज़र आती हैं, ठीक है। अब अगर डाउन सिंड्रोम के अंदर ये ट्रांसवर्स क्रीजेज दोनों जो हैं ये फ्यूज़ कर देती हैं और एक सिंगल क्रीज बनाती हैं। इस सिंगल क्रीज को हम नाम देते हैं सिमियन क्रीज का। ये नॉर्मली भी कुछ लोगों के अंदर अपेयर हो सकती है, लेकिन मोस्टली डाउन सिंड्रोम के अंदर ही ये अपेयर होती है। तो इस तरह जो फ्लेक्सर या जॉइंट की लाइन है ये आप जॉइंट के गिर्द देख सकते हैं, जैसे एल्बो जॉइंट पे भी देख लें, उसके अलावा रिस्ट पे भी देख लें, तो ये लाइन जो है अपेयर होती हैं। उसके बाद आ जाती हैं पेपलरी लाइंस या फ्रिक्शन रिजेस। तो ये आप जो सो सोल्स पे भी पाई जाती हैं, उसके अलावा ये जो है पाम और पाल्मर सरफेस ऑफ डिजिट पे पाई जाती हैं। तो ये किस वजह से बनती हैं, जो डर्मल पेपिली है, जो डर्मिस के ऊपर वाली पेपिली लेयर होती है वो जहाँ पे स्ट्रेटम बेसल से कनेक्टेड होती है, तो यहाँ पे ये रिजेज और फ्रोज बने होते हैं। इनका स्पेसिफिक पैटर्न स्किन के ऊपर पेयर होता है, थिक स्किन के ऊपर पाम्स की, तो इसको हम नाम देते हैं पेपिली रिजेज का, ठीक है। अब इनके जो समिट हैं, जो इनके जो अपेक्स हैं, यहाँ पे देखें तो एक फ्रो बनी हुई है, ग्रूव्स भी बनी हुई है, और उसके अलावा यहाँ पे पीक भी है। तो यहाँ पे पीक्स के ऊपर जो स्वेट ग्लैंड्स हैं उनकी ओपनिंग भी होती है, जिससे इन सरफेस पे स्वेटिंग भी होती है। अब ये जो हैं ये किसी भी इंसान की आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ होते हैं, फिंगरप्रिंट्स से जो होते हैं इनकी वजह से बनते हैं, ठीक है। ये आइडेंटिफिकेशन के लिए इंसानों की यूज़ होते हैं और ये third four month of intrauterine life के अंदर ये जेनेटिकली डिटरमाइंड होते हैं और कांस्टेंट रहते हैं थ्रू आउट the body. चाहे कितनी बार स्किन जो है स्किन इरप्शन और स्किन उतर जाए ऊपर से, तो दोबारा जो न्यू स्किन आएगी उसका पैटर्न जो है वो सेम होगा। ये जेनेटिकली डिटरमाइंड होती हैं। उनकी स्टडी को हम नाम देते हैं dermatoglyphics का। नेक्स्ट मूव करें तो इंट्रिंसिक स्कैरिंग stretch marks आते हैं स्किन के अंदर। अब स्किन अगर एक्सेसिवली स्ट्रेच हो तो कोलेजन फाइबर जो है उनको डैमेज होता है, कोलेजन फाइबर टूट जाते हैं, ठीक है। उसकी वजह से जो लाइंस पेयर होती हैं उनको इंट्रिंसिक स्कैरिंग stretch marks कहते हैं। या प्रेगनेंसी के अंदर स्ट्रेटम ग्रेविडेरम, प्रेगनेंसी के अंदर ये पेयर होती हैं ये लाइंस, ठीक है, एब्डोमिनल इनलार्जमेंट की वजह से। उसके अलावा जो वेट बिल्डर्स होते हैं, बॉडी बिल्डर्स जो होते हैं, उनके अंदर जो मसल्स मास गेन करते हैं, मसल की ग्रोथ होती है, तो उसकी वजह से स्किन की स्ट्रेचिंग प्रोड्यूस होती है, उनके अंदर भी stretch marks जो हैं पेयर होते हैं। इनिशियली ये लाइन जो है रेड कलर की होती हैं, लेकिन ग्रेजुअली ये वाइटिश हो जाती हैं क्योंकि उसका स्कैर टिश्यू जो है वो रिप्लेस कर लेता है।
इसके बाद आती हैं वोइगट लाइंस। अब ये जो है अबनॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पिगमेंट की वजह से स्किन प्रोड्यूस होती हैं। जैसे ये यहाँ पे देख लें तो ये कुछ एरिया लाइट है, कुछ एरिया डार्क है, तो इस वजह से ये लाइन यहाँ पे एक बन रही है, ठीक है। इनके दरमियान जो बाउंड्री है इन दोनों एरियाज़ की, इन लाइन को हम नाम देते हैं वोइगट लाइंस का। उसके बाद आने क्लीवेज लाइन पे ये लाइन जो है एज सच विजिबल नहीं होती, ठीक है। ये लाइंस जो हैं ये नॉन विजिबल लाइन है नॉर्मल कंडीशन के अंदर, ठीक है। और इन लाइंस को सर्जरी के अंदर यूज़ किया जाता है। किस तरह, जैसे ज़मीन की बात करें तो ज़मीन के ऊपर जो है ज़मीन का एक मैप बना के उसको लाइंस ड्रा की जाती हैं, जिनको लॉन्गिट्यूडनल लाइंस और लैटीट्यूड कहा जाता है, जिसके लिहाज से किसी भी कंट्री का जो कंट्री का एरिया की पोजीशन डिस्क्राइब की जाती है। उसी तरह जो है स्किन के लिए लिहाज से भी एक मैप, बॉडी मैप डेवलप किया गया है, ठीक है। जो अंडरलाइन जो कोलेजन है, कोलेजन फाइबर जो है, उसके लिहाज से ये लाइन्स डेवलप की गई हैं, इनको सर्जरी में यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले इन लाइंस को जो मैप आउट किया था वो लैंगर नाम का साइंटिस्ट था, ठीक है। उसने 1861 में कैडावर्स पे इसको डिस्क्राइब किया। तो ये जो कैडावेरिकल लाइंस थी, मतलब कैडावर पे डेवलप की गई थी लैंगर्स लाइन, लेकिन उसके बाद में एक साइंटिस्ट क्रेजल आया तो उसने ये लाइन जो है लिविंग इन ह्यूमन बींग्स के लिहाज से, इन ज़िंदा इंसानों के लिहाज से डिस्क्राइब की, ठीक है। उनके लाइंस के अंदर माइनर चेंजेस थे, ठीक है। तो जो क्लेजल लाइन है इनको प्रेफरेंस दी गई लैंगर लाइंस के ऊपर, क्योंकि जो क्रेजल लाइन थी ये लिविंग सब्जेक्ट्स के लिए थी, तो इनको अब इन लाइंस को सर्जरी में यूज़ किया जाता है, यानी कि स्पेसिफिक पार्ट ऑफ बॉडी की जब सर्जरी की जाएगी तो सर्जन को उनकी इस एरिया ऑफ बॉडी की लाइंस का इलम होगा, ठीक है। उसके लिहाज से इंसिजन जो है उन लाइंस के अलोंग इंसिजन दिया जाएगा, और जो इंसिजन या स्किन कट जो इन लाइंस के अलोंग लगेगा, पैरेलल टू these line होगा, तो उस केस में जो हीलिंग है वो बेटर हीलिंग होगी और स्कैरिंग जो है मिनिमम होगी, स्किन के ऊपर जो निशान हैं वो मिनिमम आएंगे। उसके बाद आती हैं ब्लास्कोज लाइन। अब ये भी as such externally visible lines नहीं है, बल्कि ये लाइंस का भी, ये भी एक लाइंस का एक मैप है बॉडी के ऊपर, ठीक है। और ये मैप जो है ये एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के अंदर जब डिफरेंट स्टेजेस होती हैं डेवलपमेंट की, जिसमें गैस्ट्रुलेशन आते हैं, ठीक है, मोरुला स्टेज के सारी स्टेजेस के दौरान जो सेल्स की मूवमेंट जिस तरह होती है उस लिहाज से ये लाइंस जो है डेवलप की गई हैं। अब ये लाइंस जो हैं इनका भी एक मैप डेवलप किया गया और इस मैप को स्पेसिफिक डिजीज़ का जो पैटर्न है वो फॉलो करता है, ठीक है। स्पेसिफिक डिजीज़ जैसे स्किन की पिगमेंट की डिस्ट्रीब्यूशन की डिजीज़ जो हैं वो इन लाइंस के लाइंस के इन मैप के अलोंग जो हैं पिगमेंट को डिस्ट्रीब्यूट करती हैं, ठीक है। ये भी ऐसा Externally visible lines नहीं है, ये भी अब नॉर्मल कंडीशन के अंदर, ये लाइंस अब नॉर्मल कंडीशन के अंदर अपेयर नहीं होती, बल्कि डिजीज़ जो है इनको फॉलो करती है इन लाइंस को, इन लाइन के मैप को।